Hi guys, welcome to my channel once again. So friends, अब मार्केट में Samsung कंपनी भी एक बार फिर से अपना एक और नया एम सीरीज का स्मार्टफोन लेकर आ रही है। जी हां दोस्तों, बहुत दिनों से Samsung कंपनी के नए smartphone Samsung Galaxy M23 smartphone को लेकर अलग अलग लीक्स डिटेल सामने आ रही है। लेकिन दोस्तों अब की बार स्मार्टफोन की लगभग सभी कंफर्म स्पेसिफिकेशन और स्मार्टफोन के ऑफिशियली रेंडर्स को कंपनी ने शेयर कर दिया है, जिससे दोस्तों स्मार्टफोन के लुक और इसके डिजाइन के बारे में जानकारी मिली है। तो दोस्तों ये स्मार्टफोन भी कंपनी का एक बढ़िया और अच्छा स्मार्टफोन होने वाला है और स्मार्टफोन को कंपनी मार्केट में 5G वर्जन में उतारने वाली है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम इसी स्मार्टफोन की फुल स्पेसिफिकेशन, इसके फीचर्स, इसके प्राइस और इसकी लॉन्चिंग डेट आदि के बारे में बात करने जा रहे हैं। तो दोस्तों यदि आप भी Samsung कंपनी के फैन हैं और आप एक बढ़िया और अच्छा Samsung कंपनी का स्मार्टफोन खरीदना चाहते हैं तो दोस्तों बने रहिए आप इस वीडियो में एंड तक। और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो की शुरुआत करेंगे इस स्मार्टफोन के लुक और इसके डिजाइन के साथ। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी इन्फिनिटी यू शेप की नोच डिस्प्ले प्रोवाइड कराने वाली है और इसके अंदर आपको ट्रिपल कैमरा सेंसर देखने को मिल जाएंगे। और दोस्तों ये स्मार्टफोन प्लास्टिक बॉडी के ऊपर बिल्ड किया जाएगा। तो दोस्तों लुक और डिजाइन के मामले में स्मार्टफोन सिंपल ही रहने वाला है, इसका लुक और इसका डिजाइन इतना एडवांस नहीं होगा। फीचर्स के बारे में बात की जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी 6.6 इंच की full H D water drop notch display provide कराने वाली है, जो कि एक हजार अस्सी गुणा चौबीस सौ पिक्सल के रेजुलेशन के साथ आएगी और इसका एस्पेक्ट रेशियो बीस अनुपात नौ होगा। और इसकी कॉर्नर के ऊपर आपको गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगा और इसके अंदर आपको 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट मिलेगा। तो दोस्तों डिस्प्ले के मामले में स्मार्टफोन बढ़िया रहेगा। इसके अंदर आपको कंपनी फुल साइज की बड़ी डिस्प्ले प्रोवाइड कराने वाली है और इसके साथ ही दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर भी देखने को मिलेगा। और दोस्तों अगर इसके कैमरा सेंसर के बारे में बात की जाए तो दोस्तों जैसा कि हमने आपको पहले बताया, इस स्मार्टफोन के अंदर आपको ट्रिपल कैमरा सेंसर देखने को मिलेंगे, जिसमें आपको 50 मेगापिक्सल, 8 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल का रियर कैमरा और 16 मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा। तो दोस्तों कैमरा के मामले में यह स्मार्टफोन बढ़िया रहने वाला है। इसके अंदर आपको कंपनी 50 मेगापिक्सल का main primary camera sensor provide कराएगी, जिससे आप बढ़िया और अच्छी वीडियो आदि को शूट कर सकते हैं और पिक्चर्स आदि को कैप्चर कर सकते हैं। और इसके अंदर आपको दोस्तों सेल्फी कैमरा भी बढ़िया देखने को मिल जाएगा, जिससे आप बढ़िया सेल्फी ले सकते हैं। तो दोस्तों कुल मिलाकर कैमरा के मामले में यह स्मार्टफोन बढ़िया रहने वाला है। और दोस्तों अगर इसके वेरिएंट के बारे में बात की जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन को शायद Samsung कंपनी मार्केट में चार जीबी और छह जीबी रैम के वेरिएंट में उतारने वाली है, जिनके साथ आपको एक सौ अट्ठाईस जीबी का इंटरनल स्टोरेज देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन को शायद कंपनी मार्केट में दो वेरिएंट में उतारेगी। बाकी दोस्तों इस स्मार्टफोन का आपको शायद मार्केट में आठ जीबी रैम का भी वेरिएंट देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों इसके अंदर आपको माइक्रो एसडी कार्ड का भी स्लॉट मिलेगा, जिसके जरिए आप इसके स्टोरेज को वन टीबी तक बढ़ा भी सकते हैं। और दोस्तों अगर बात की जाए स्मार्टफोन के प्रोसेसर के बारे में तो दोस्तों स्मार्टफोन के प्रोसेसर को लेकर वैसे तो कंफर्म स्पेसिफिकेशन सामने नहीं आई है, लेकिन दोस्तों इस स्मार्टफोन के दूसरे फीचर्स को देखा जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन अंदर आपको शायद कंपनी ओक्टा कोर प्रोसेसर के साथ स्नैपड्रैगन छह सौ पचानवे एसओसी का चिपसेट प्रोवाइड करा सकती है और यह मोबाइल एंड्रॉइड 12 ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर काम करेगा। और ग्राफिक के लिए इस मोबाइल के अंदर आपको एड्रीनो 619 का जीपीयू भी देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों वैसे तो इस स्मार्टफोन के प्रोसेसर को लेकर ज्यादा जानकारी सामने नहीं आई है, लेकिन दोस्तों पिछले कुछ दिनों से जो भी कंपनी मार्केट में अपना लो प्राइस 5G smartphone उतार रही है उसके अंदर आपको स्नैपड्रैगन छह सौ पचानवे एसओसी का चिपसेट देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों ऐसी उम्मीद लगाई जा सकती है कि इस स्मार्टफोन अंदर भी आपको शायद यही चिपसेट देखने को मिलेगा। बाकी दोस्तों आप इस स्मार्टफोन अंदर कौन सा चिपसेट देखना पसंद करेंगे हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। और दोस्तों अगर इसकी बैटरी के बारे में बात की जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन अंदर आपको कंपनी 25 वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट वाली पाँच हज़ार एम एच की पावरफुल बैटरी भी प्रोवाइड कराने वाली है। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन अंदर आपको कंपनी पाँच हज़ार एम एच की पावरफुल बैटरी प्रोवाइड कराने वाली है, जिससे दोस्तों आपका स्मार्टफोन बहुत ही फास्ट चार्ज होगा और ये स्मार्टफोन आपको लॉन्ग पावर बैकअप देने वाला है। तो दोस्तों कुल मिलाकर देखा जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको लगभग सभी बढ़िया ही फीचर्स मिलने वाले हैं। और दोस्तों इस स्मार्टफोन की कीमत इंडियन मार्केट के हिसाब से लगभग 18 से बीस हजार रुपए के आसपास होने वाली है। तो दोस्तों आपको ये स्मार्टफोन कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।